तो जे उन दिनन की बात है जब हम अपने घर ते नौकरी काजे गए और हमाओ घर और परिवार हम ते छोड़ो ना जावत, तो हमने सोची कि घर ते जाएंगे, मम्मी पापा कैसे रहेंगे, पहली बार छोड़ रहे हैं जिनने, का होगो कैसे होगो। सो हम घर निकरे तो हमारी नौकरी पहली बार लगी पंजाब में। सो हमें बहुत अच्छो लगो कि चलो हमारी नौकरी लग गई है, मम्मी पापा खुश हैं, सब परिवार अच्छा है। हम पंजाब में गए, पहली बार नौकरी करी, पहलो दिन हो, मम्मी को फ़ोन आयो रात में, हमारी बात हुई बलाए देर। हमारी मम्मी इतनी रोई फ़ोन पे, इतनी रोई और इतने हम रोए जा रहे हैं फ़ोन पे, और मम्मी और हम दोनों रोए जा रहे हैं, बलाए देर है गई है, लेकिन कछु बात ही ना। और पहली बार ऐसो भयो कि मम्मी इतने पापा और इवन जहाँ तक कि बहन भी हमारी रोए जा रही है और हमारी बात चल रही है फ़ोन पे और यही हो रहा है, यही है तो जा रहा। तो हमने ऐसा महसूस करो कि घर से इतनी दूर जाए कि रह वो कितना कठिन हो तो है, ऐसा हमने कभी सोचो ना हो पहले। हम यही सोचते हैं कि कैसे लोग बाग रह लेते हैं और हमारे अंदर ये उत्साह रहतो कि भाई इतनी दूर जा रहे हैं लोग बाग रह रहे हैं, कोई बम्बई रह रहा है, कोई कलकत्ता रह रहा है, कोई कहूँ रह रहा है, कैसे रह लेते हैं लोग, कितना मज़ा आता है। जब हम पे आप पे बीती तो हमें समझ में आई कि भैया कैसे रहो जातो है, कैसे कहा हो तो है, चारों तरफ चारों माहूँ देखी तब समझ में आई। तो हमारे साथ माँ का भयो कि हमें करत करत माँ छः महीना है गई नौकरी के। अब छः महीना में हमें इतना एक्सपीरियंस है गो कि हाँ कि हम एक प्रोजेक्ट भली भांति संभाल सकते हैं। तो हमारे बॉस ने हमते कहा कही कि लल्लू एक काम करो, तुम अब जा प्रोजेक्ट है तुम देखो और अपनी जिम्मेदारी संभालो, हमारो माते ट्रांसफ़र कर दो हिमाचल की माऊँ। तो हम पंजाब में छः महीना रहे और फिर आए गए हिमाचल, हिमाचल सोलांग डिस्ट्रिक्ट। तो माँ हमारे साथ एक दुर्घटना है गई। माँ का भयो कि अब हम अपनी मौज में, मतलब एक हमारे अंदर अहंकार मान लियो या कछु वो मान लियो कि भाई एक्सपीरियंस है वो, इतनी पोस्टिंग है गई है, जो है वो, तो एक अलग ही धुन में कि हाँ अब सारो काम हम यूँ करवा देंगे। तो माँ हमारी पोस्टिंग भई, फिर माँ हम गए तो माँ एक प्रोजेक्ट, माँ एक गड्ढा खुदनो पाँच मीटर को गहरो। सो हम ऐसे ही जाके खड़े है गए, कोई सेफ्टी नहीं, कोई ज़्यादा कुछ नहीं। और जे सी बी वाले बत जे सी बी वाले बता रहे हैं कि ऐसे कर, ऐसे कर, ऐसे कर, यहाँ से इतना निकाल जाते, इतना निकाल जाते, ऐसे कर। सो जे सी बी हमारी और को देखने लग गो कि भैया मुझे तो बहुत एक्सपीरियंस वाले बंदा है, जिनते कैसे ली जावे, कैसे कराई जावे। तो वो हमारी तरफ देखने लग गया। तो हमारे साथ का भयो कि जे सी बी का जो आगे और बॉकेट हों तो का है वो लग गो हमारी पैर की उंगलियाँ पे, और तीनों उंगलियाँ दर्राए गई, चर्र गई एकदम बहुत बुरी तरीका ते। और ना हम पे ठाड़ो भयो ना कछु। और वो बॉकेट में होते हाइड्रोलिक प्रेशर, तो प्रेशर ऐसा लगा उंगलियन पे, तीनों उंगलियाँ टूट गई। और हमें तो ऐसी लगी कि अब का होगो, ना घर ना परिवार, सब कछु ख़त्म। ऐसा लगा कि अब मतलब का होगो, सब कुछ सुन्न है गो। सो तब माँ की जो लेबर हथकाई, जितने भी कर्मचारी हथकाए, वो हमारे काजे थे ईमानदार और हमें तो मानते कि भैया ऐसा करते हैं वो। और जो मैंने कभी सोची नहीं उनके बारे में कि कि एक लेबर क्लास आदमी या एक बेलदार या एक मतलब छोटे से आदमी हमारे बारे में इतना प्यार करते हैं, हमसे इतना प्रेम रखते हैं और हम इतना नहीं रख पाते उनके साथ। तो उस दिन उनका मेरे को प्यार देखने को मिला। उन्होंने मेरे को अपने कंधे पे उठाया दोनों ने और लेके गए, गेट के बाहर ला गए। मेरे पे चला ही नहीं गया, जूता उतरे ना पैर में से। और भैया ऐसी बीत रही कि बस अब तो ख़त्म सब कछु, दुनिया ख़त्म, अब पैर गयो, घर वाले ने कैसे बता मैं। सो हमारी कंपनी के बॉस आए, विनने सलपरी, तो उनने बहुत जल्दी हिमाचल ते चंडीगढ़ की तरफ लेके आए हमें। वहाँ हॉस्पिटल में हमारा इलाज करवायो। इलाज करवाए के हम ते बोली गई कि वहाँ अब इलाज में लग रहे डेढ़ दो लाख रुपया। हमारे पैर में वो एक सरिया छोटी पतली पतली होते वो घुसाई गई तीनों उंगलियन में। और और जो बात अब हमने कही कि घर ना पता चले हमारे, क्योंकि अब घर पता चल जाती तो घर वाले तो सुन के शायद मर ही जाते या मतलब कहाँ तो कछु सल नहीं ऐसा। तो बड़ी मुश्किल ते माते ऐसे काम भयो और फिर वो इलाज भयो हमारो। और इलाज है हाय के फिर हमें माँ डेढ़ दो महीना हम मई मतलब बेड रेस्ट में ही हिमाचल में ही रखो। बॉस ने हमारे का जी मेड लगाई और हमारा सारो खर्चा उठायो, सारो काम खाम सब कछु कर कराए के। तब इतनी मुश्किल ते मतलब ठीक है वो तो हमें अब नेक लगो कि हाँ जी ठीक ठाक है वो है, अब सही है। तो फिर जब कम से कम पाँच छः महीना बाद घर आयो, तब घर पे आए के मैंने आराम आराम से जो बात समझाई घर वाले ने कि ऐसे ऐसे है गो मेरे साथ, ऐसे ऐसे है गो। तो तब भी घर वाले ने जो बात सुन के मम्मी है तो चक्कर ही आ गई हमारी है, और बिन्ने बिल्कुल ही मना कर दी कि अब तू कहूँ नौकरी ना करेगो, कहूँ कछु ना करेगो और यहीं रहे।
तो यही हमारी लाइफ को एक एक्सपीरियंस है जो हमें हमेशा याद रहेगा और ज़िंदगी भर हम उन सब के शुक्रगुज़ार रहेंगे जिनने हमारी मदद करी, हमारे बॉस, हमारे जितने भी प्रेमी हैं, हमारे दोस्त, मित्र, सब माँ पूरा स्टाफ और क्लाइंट और हर हर कोई जिसने भी हमारी मदद करी, शुक्रगुज़ार रहेंगे इनके।